नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। 12 तारीख को बिहार में होने वाले फ्लोर टेस्ट से पहले अब बिहार में हो चुका है बहुमत का बाजार गरम। जी हां, जहां एक तरफ कांग्रेस ने अपने विधायकों को भेज दिया है तेलंगाना, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने तमाम विधायकों को जो है वो 12 तारीख को पटना में उपस्थित रहने का जो है वो आदेश दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ तेजस्वी यादव के द्वारा किए जा रहे दावों का भी बीजेपी ने कर दिया है खंडन, यानी कि पोल पट्टी खोलकर जो है वो रख दी है। जिस तरीके से लगातार ये अफवाहें उड़ाई जा रही थी कि बिहार में जो है वो लाल ऑपरेशन लालटेन जो है वो कर सकती है आरजेडी, और जिस तरीके से बीजेपी को जो है वो डर है और आरजेडी के कुछ जो विधायक हैं वो इस्तीफा दे सकते हैं या आरजेडी में जा सकते हैं, इसको लेकर भी जो है वो बीजेपी ने तस्वीर जो है वो बिल्कुल साफ कर दी है। और कहा जा रहा है कि 12 तारीख को यानी कि फ्लोर टेस्ट में जिस दिन nitish kumar की सरकार को साबित करना है बहुमत, और आज बीजेपी और जेडीयू के पास जो है वो बहुमत का आंकड़ा मौजूद है और जो अफवाहें उड़ाई जा रही है विधायकों को लेकर वो महज अफवाहें हैं। सरकार के जो मंत्री हैं या फिर जो विधायक हैं उनमें से नहीं है कोई भी नाराज। जी हां, जिस तरीके से बिहार विधानसभा में 12 फरवरी को जो है वो फ्लोर टेस्ट है और उसी दिन शुरुआत होने जा रही है बिहार के बजट सत्र की, और इसको लेकर जो है वो लगातार जो है वो खबरें सामने आ रही हैं। तो वहीं दूसरी तरफ अब बिहार में जो है वो कांग्रेस को अपने जो गिने चुने विधायक हैं उनका टूटने का डर जो है वो भी सताने लगा है। और अब कांग्रेस ने जो है वो अपने विधायकों को हैदराबाद यानी कि तेलंगाना भेज दिया है और अब nitish kumar की नई सरकार का फ्लोर टेस्ट होने वाला है और उससे ठीक पहले जो है वो सियासी भूचाल अब बिहार में देखने के लिए मिल रहा है। और देखिए, इसी बीच बिहार की बीजेपी की ओर से राज्य के सभी विधायकों को जो है वो बोध गया लेकर जाया गया है, जिसको लेकर ये तक कहा जा रहा है कि बीजेपी को शायद अपने विधायकों को तोड़ने का डर है कि कहीं जो बीजेपी और जेडीयू के जो विधायक हैं वो छोड़ के ना चले जाएं या फिर सरकार जो है क्या पता बहुमत पेश ना कर पाए, जिसको लेकर आज बीजेपी ने तस्वीर साफ करते हुए कहा है कि हर बजट सत्र से पहले हर साल पार्टी विधायकों के लिए, पार्टी के जो विधायक हैं उनके लिए जो है वो इसी तरीके का प्रशिक्षण जो है वो दिया जाता है कि जो बजट सत्र है उससे पहले और सदन में जो है वो जनहित के मुद्दों को किस तरीके से उठाना है, किस किस मुद्दे को उठाना है और नीति को लेकर जो है वो चर्चा की जाती है। बीजेपी को कोई डर नहीं है कि उनके विधायक उन्हें छोड़कर जाएंगे या फिर कोई बगावत होगी। ये हमेशा की तरह यानी कि हर साल होने वाले बजट सत्र से पहले जो मीटिंग पार्टी की तरफ से रखी जाती है और इसीलिए अब हमने विधायकों को जो है वो एक जगह होटल में रखा है और उनके खाने पीने की व्यवस्था जो है वो भी की गई है। देखिए, एक तरफ तो बीजेपी ने ये रूप जो है वो स्पष्ट कर दिया है कि पार्टी के जो विधायक हैं उनमें किसी भी तरीके का जो है वो रोष नहीं है, या फिर पार्टी जो है यानी कि सरकार जो है वो जल्द ही 12 तारीख को अपनी बहुमत पेश करेगी। तो वहीं दूसरी तरफ जेडीयू की तरफ से अब ये आरोप लगाए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि उनके विधायकों को जो है वो तोड़ने की कोशिश जो है वो की जा रही है और व्हाट्सएप पे उन्हें कॉल आ रहे हैं, फोन आ रहे हैं। और इसी के साथ देखिए आरजेडी जो है वो ये कह रही है कि सीएम, सीएम के जो ऑफिस के लोग हैं यानी कि सीएम निवास के अधिकारी अब उनके विधायकों को कॉल कर रहे हैं। यानी कि जो आरजेडी अभी तक ये कह रही थी कि अभी तो बिहार में खेला होना बाकी है, अब उसी आरजेडी को जो है वो अपने विधायकों को लेकर भी डर सताने लगा है और अब उन्हें ये लग रहा है कि कहीं जो आरजेडी के पास ज्यादा विधायकों की बात करें या फिर बल की बात करें कि आखिरकार किसके पास ज्यादा विधायक हैं, तो उसमें आरजेडी जो है वो पहले नंबर की पार्टी है और आर आरजेडी को जो है वो ये डर सताने लगा है कि कहीं आरजेडी के जो विधायक हैं कहीं वो कुछ नीतियों के चलते और नाराज होकर जो है वो जेडीयू या फिर बीजेपी का दामन ना थाम लें। और इसीलिए आज आरजेडी की तरफ से ये बात कही जा रही है कि उनके विधायकों को जो है वो सीएम आवास के अधिकारियों की तरफ से फोन कॉल आ रहा है। देखिए, अब तो देखना अहम रहेगा कि 12 तारीख का वो दिन क्या आखिरकार nitish kumar की सरकार जो है, अ, फ्लोर टेस्ट में पास हो पाएगी, क्या वो अपना बहुमत दिखा पाएंगे, जिस तरीके से लगातार जो है वो सवाल उठाए जा रहे हैं। पर देखिए, बीजेपी और जेडीयू का जो है वो स्पष्ट कहना है कि उनके पास जो है वो पूरा आंकड़ा है। इसी के साथ सियासी गलियारों में जो है वो चर्चा इस बात को भी ले, को लेकर हो रही है कि आखिरकार भी को कहीं डर तो नहीं है अपने विधायकों को तोड़ने का। तो देखिए, ऐसे में तेजस्वी यादव का वो बयान जो है उसकी भी हवा निकल चुकी है, जिस पर उन्होंने कहा कि बिहार में अभी खेला होना बाकी है। तरीके से खबरें चलाई जा रही है कि बिहार में जो है वो मिशन लालटेन हो सकता है और उसके चलते जो है वो कुछ विधायक टूटकर जो है वो आरजेडी के साथ मिलकर सरकार बना सकते हैं। तो देखिए, तस्वीर जो है वो क्लियर है, बीजेपी और जेडीयू जो है वो अपना बहुमत पास करके दिखाएंगी। इसी के साथ देखिए, अगर हम बात करें बिहार की, तो बिहार की 40 सीटों को लेकर जो है वो लगातार ये भी खबरें उड़ाई जा रही हैं कि कुछ ऐसे विधायक हैं आर-, अ, जेडीयू और बीजेपी के जिन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो लोकसभा के चुनाव जो हैं वो लड़ने वाले हैं। इस तरीके की खबरें जो हैं वो भी फैलाई जा रही हैं, जिस पर बीजेपी की तरफ से साफ कह दिया गया है कि सभी विधायक जो हैं वो खुश हैं और सरकार में जिस तरीके से मंत्रालयों का बंटवारा जो है वो भी हो चुका है। क्योंकि देखिए, अभी कुछ दिन पहले ही nitish kumar ने जो है वो आरजेडी का दामन छोड़कर जो है वो बीजेपी के साथ सरकार बनाई है और इस तरीके से और बिहार में जो है वो तमाम चीजों का बंटवारा हो भी गया है कि एक तरफ मुख्यमंत्री nitish kumar जो है वो नौवीं बार फिर एक बार जो है वो बिहार के मुख्यमंत्री बन चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ अब बीजेपी ने बिहार में बनाए हैं अपने दो उप मुख्यमंत्री यानी कि डिप्टी सीएम। और अगर विभागों के बंटवारे की बात करें तो इस बार जो है वो बीजेपी ने अपने पास जो है वो 23 विभाग रखे और इसी के साथ जेडीयू को जो है वो 19 विभाग दिए गए, यानी कि तमाम जो चीजें हैं वो सही चल रही हैं। और बात करें विधायकों को तोड़ने की बात जो लगातार सामने आ रही है, तो कल जो मुख्यमंत्री दिल्ली पहुंचे थे और उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi से भी मुलाकात की। इसी के बाद वो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से भी उन्होंने मुलाकात की और जब मीडिया ने उनसे सवाल पूछा कि अब तो कहीं कोई बड़ा खेला जो है वो बिहार में नहीं होने वाला है, क्या nitish kumar फिर एक बार आरजेडी के साथ जाएंगे, तो उन्होंने ये तक कहा कि मैं उन्नीस सौ पचानवे से बीजेपी के साथ हूं, मैं बीजे इधर उधर हो जाता हूं, पर फिर एक बार जो है हम बीजेपी के साथ हैं और अब जो है हम बीजेपी को छोड़ के कहीं नहीं जाएंगे। एक तरफ तो उन्होंने बीजेपी को ना छोड़ने की बात जो है वो nitish kumar ने दोहराई है और इसी के साथ जो है वो उन्होंने ये भी कहा कि 2005 से लेकर हमने जो है वो बिहार के विकास के लिए काम किया है। तो अब देखना अहम रहेगा कि मुख्यमंत्री लगातार इस बात पर दम भर रहे हैं कि अब जो है वो पलटेंगे नहीं और बीजेपी के साथ जो फिर एक बार वो आए हैं तो अब बीजेपी के ही साथ रहेंगे। पहले वो कई बार इधर से उधर हुए हैं, पर अब बीजेपी को छोड़कर नहीं जाएंगे। देखिए, अब अगर बीजे और बीजेपी और जेडीयू की सरकार बिहार में बनी है तो कई चीजें हैं अब जिन पर इन दोनों पार्टियों को मिलकर लड़ना है, क्योंकि अभी 12 तारीख को जो है वो विश्वास मत जो है वो होने वाला है, फ्लोर टेस्ट है जिसमें जो है बहुमत साबित करनी है बीजेपी और जेडीयू के लिए। और इसके बाद है 40 सीटें, यानी कि बिहार से जो हैं वो लोकसभा की 40 सीटें हैं। देखना अहम रहेगा कि बीजेपी कितनी सीटें जो है वो जेडीयू के पाले में देती है और ये चुनाव में जो है वो कितनी सीटें एनडीए के हाथ लगती हैं बिहार में। और आने वाले 2025 में देखिए बिहार में होने वाले हैं विधानसभा के चुनाव। और पहले भी 2020 में बीजेपी और जेडीयू जो है वो एक साथ मिलकर ही चुनाव लड़ी थी मई जून के महीने में। खैर, इस पूरे मामले पर आप लोगों की जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।